आज सुबह जब मेरी आँख खुली तो मैंने अपने मोबाइल में देखा, सोशल मीडिया पर एक पोस्ट बहुत तेज़ी के साथ वायरल हो रही थी। दरअसल उस पोस्ट को देखने के बाद मुझे बड़ा अच्छा लगा लगा कि हाँ, कोई मुख्यमंत्री हो तो ऐसा होना चाहिए। अब उस पोस्ट को मैंने जब सुना तो मैं भी चाहूँगा कि उस पोस्ट को मैं आपको भी सुनाऊं। असल असल में वो क्या है और क्या कहना चाहते हैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ।
हमने कहा पूरे पेपर को अभी निरस्त करो, पूरे गिरोह को गिरफ्तार कर लो, उन सभी बच्चों को सकुशल उनके घरों तक पहुंचाओ, एक महीने के अंदर पारदर्शी तरीके से फिर से परीक्षा आयोजित करो, किसी भी बच्चे से कोई शुल्क अतिरिक्त नहीं लेंगे, उनके आने जाने की फ्री में व्यवस्था देंगे, या उन बच्चों का जो आई कार्ड होगा उत्तर प्रदेश परिवहन निगम की बसेज में फ्री में आने जाने की सुविधा उसके माध्यम।
अब चाहे सोशल मीडिया के अलग अलग प्लेटफॉर्म हो, चाहे वो फेसबुक हो, चाहे वो एक्स हो या फिर व्हाट्सएप ग्रुप हो, इस तरह से ये पोस्ट लगातार सोशल मीडिया पर शेयर की जा रही थी और खुशियाँ मनाई जा रही थी। खुशी इस बात की कि उत्तर प्रदेश में अभी सिपाही की जो भर्ती के लिए परीक्षा आयोजित की गई थी 17 और 18 फरवरी को, तो उसका पेपर लीक होने का दावा किया जा रहा था। इसी बीच में ये पोस्ट वायरल हो जाती है तो लोग तारीफ करने के लिए आतुर तो होंगे। जाहिर सी बात है कि योगी आदित्यनाथ के काल में अगर कोई गड़बड़ी हो जाए तो ऐसा हो ही नहीं सकता। जब ये बात थी तो अब मैंने इस दावे की थोड़ा पुष्टि करने की कोशिश की, मैंने भी देखने की कोशिश की कि इस वाली पूरी पोस्ट के अंदर पुलिस का कहीं भी नाम नहीं लिया गया है, लेकिन फिर भी एक जिज्ञासा थी पत्रकार होने के नाते, तो मैंने जब इसको जूम करने की कोशिश की तो मुख्यमंत्री जी के पीछे एक तारीख लिखी थी और तारीख थी अट्ठाईस अट्ठाईस नवंबर, लेकिन साल कौन सा था साल का पता नहीं चल पा रहा था, इसलिए उनके नीचे एक स्थान लिखा हुआ था जहां पर यह जनसभा आयोजित हुई थी। उसके नीचे लिखा था रघुराज सिंह इंटर कॉलेज। अब रघुराज सिंह इंटर कॉलेज कहाँ पर है, कहाँ ये जनसभा हुई थी, जब इस जिज्ञासा को शांत करने के लिए मैंने गूगल पर सर्च करना शुरू किया तो सर्च करते करते पता चलता है कि उत्तर प्रदेश का एक ज़िला है देवरिया और उसी का ही एक तहसील लगती है भाटपार रानी। दरअसल इस भाटपार रानी में एक इलाका लगता है बहियारी बघेल, यहाँ पर ये जनसभा आयोजित की गई थी साल 2021 में 28 नवंबर की वो तारीख थी। आखिरकार ये बात मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को बोलने की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि जिस दिन ये जनसभा थी उसी दिन उत्तर प्रदेश के अलग अलग परीक्षा केंद्रों पर लगभग 2736 परीक्षा केंद्रों पर यूपी टेट की परीक्षा आयोजित की। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा जब आयोजित की गई थी तो उसका पेपर लीक हो जाता है और इसमें उन्नीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ अट्ठारह परीक्षार्थी शामिल हुए थे और उनके मंसूबों पर, उनकी उम्मीदों पर बहुत सारा पानी फिर चुका था। इसलिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उनको तसल्ली देते हुए कहा कि इस परीक्षा को रद्द कर दो। अब उस परीक्षा को जो साल 2021 में रद्द की गई थी उसका कुछ भाग निकालकर शरारती तत्वों ने अब सोशल मीडिया पर वायरल करना शुरू कर दिया कि सिपाही की जो भर्ती के लिए परीक्षा आयोजित हुई थी उसको भी योगी जी ने कैंसिल कर दिया है। लेकिन ये सत्यता नहीं थी। कुल मिलाकर सरकार के कुछ लोगों को मैदान में आना पड़ा, उन्हें भी ये बताना पड़ा कि ये परीक्षा अभी रद्द नहीं की गई है। अब अब सवाल यही है कि आखिरकार परीक्षा रद्द हुई है, नहीं हुई है, या फिर पेपर लीक हुआ है, नहीं हुआ है। थोड़े बहुत नहीं, आ, देश मतलब प्रदेश के मतलब उत्तर प्रदेश के और आसपास के प्रदेशों के लगभग आधा करोड़, लगभग पचास लाख ऐसे अभ्यर्थी हैं जो इस सवाल का जवाब जानना चाहते हैं कि परीक्षा लीक हुई है या नहीं हुई है, परीक्षा रद्द हुई है या नहीं हुई है। आज हम अपनी कहानी के माध्यम से यही बात को समझाने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार हुआ क्या है और आगे क्या हो सकता है। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, मैं Usman Saifi. आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना पूरे उत्तर प्रदेश की है और बात कर रहा हूँ उत्तर प्रदेश का एक शहर है कानपुर। दरअसल कानपुर शहर में एक कोचिंग सेंटर है जिसका नाम है श्री राम एकेडमी और श्री राम एकेडमी के एक शिक्षक होते हैं, मैथ के गुरुजी होते हैं, जिनका नाम होता है रामजी शुक्ला। रामजी शुक्ला के पास 18 फरवरी 2024 की सुबह लगभग दस बजकर उनतीस मिनट पर उनका एक स्टूडेंट होता है सत्यप्रकाश। सत्यप्रकाश उनको एक व्हाट्सअप करता है और व्हाट्सअप करने के बाद कहता है, सर मैंने आपको एक पीडीएफ भेजा है, यानी कि दस बजकर उनतीस मिनट पर सुबह का वक्त है, तो मैंने सर आपको एक पीडीएफ भेजा है, ज़रा देखिए गौर से। ऐसा दावा किया जा रहा है कि जो परीक्षा चल रही है, उत्तर प्रदेश पुलिस की सिपाहियों की जो परीक्षा चल रही है, वो परीक्षा का प्रश्न पत्रों का जो हल है वो इस पीडीएफ के अंदर पूरा का पूरा लिखा हुआ है। जैसे ही ये बात गुरुजी ने सुनी तो गुरुजी को बड़ा आश्चर्य होता है, लेकिन अभी की अभी कैसे जाके देख सकते हैं, परीक्षा शुरू हुई है, बारह बजे ख़त्म होगी, तभी जाकर देख सकते हैं। उन्हें भी पल पल मतलब उत्सुकता बनी हुई थी ये जानने के लिए, देखने के लिए कि सचमुच ऐसा तो नहीं है जो परीक्षण पत्र हैं उसके आंसर पहले से ही लीक कर दिए गए हैं, बनाकर तैयार कर दिए गए हैं। जैसे ही बारह बजते हैं उनके पास में ही परीक्षा केंद्र होता है। रामजी शुक्ला वहां जाते हैं और इंतज़ार कर रहे थे, जैसे ही परीक्षा छूटेगी उसके बाद किसी स्टूडेंट से बात करेंगे और बात करने के बाद उससे पूछेंगे भैया कहीं ऐसा कुछ है तो नहीं। जैसे ही परीक्षा छूटती है बारह बज के पाँच मिनट के बाद एक स्टूडेंट निकलता है, उससे रिक्वेस्ट करते हैं रामजी शुक्ला जी और कहते हैं कि भैया अपना प्रश्न पत्र दिखाओ, जरा देखना है, मिलान करना है। जैसे ही मिलान करने की बात आती, क्योंकि वो मैथ के टीचर होते हैं, इसलिए सबसे पहले जाकर उन्होंने मैथ के ही प्रश्नों को देखा कि कितने जो पीडीएफ आई है उसमें से मिलान होते हैं या नहीं होते हैं। जैसे मिलान किया तो कोई भी प्रश्न पत्र में जितने प्रश्न लिखे हुए थे और जो पीडीएफ उनके मोबाइल में दस बजकर उनतीस मिनट पर आई थी उससे बिल्कुल भी मेल नहीं खाया। और जब मेल नहीं खाता है तो ये अपने उसी स्टूडेंट सत्यप्रकाश को कहते हैं कि ये पीडीएफ बेवजह वायरल हो रही है, कोई भी ऐसा नहीं है, योगी आदित्यनाथ के रहते हुए यहाँ पर कोई गड़बड़ी नहीं हो सकती, निश्चिंत होकर अपना एग्ज़ाम दो और मज़े करो, कोई दिक्कत नहीं है। जिसने मेहनत की है वो आगे जाएगा और जिसने मेहनत नहीं की है भले चाहे कितनी पीडीएफ वायरल क्यों ना होती रहें, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। ठीक वैसे ही था। उसके बाद फिर दूसरी पाली होती है, दूसरी पाली में भी एग्ज़ाम होना था, यानी कि अब तीन बजे एग्ज़ाम शुरू होना था, शाम को पाँच बजे एग्ज़ाम छूटना था। डेढ़ सौ प्रश्न आने थे उसमें, क्योंकि परीक्षार्थी ज़्यादा होते हैं इसलिए सत्रह और अट्ठारह फरवरी को दो दिन में दो पालियों में एग्ज़ाम, सुबह और शाम, यानी कि चार पालियों में एग्ज़ाम होना था।
अब सब कुछ ठीक चल रहा है। सेकंड पाली का एग्ज़ाम ख़त्म होने वाला है, तभी सत्य प्रकाश का फिर से मैसेज आता है, मेल आता है कि सर देखिए वो जो मैंने आपको पीडीएफ दी थी उससे आप मिलान करके देखिए कुछ ना कुछ गड़बड़ है। वो तुरंत फिर से फिर बाकी जाते हैं क्योंकि पास में तो नज़दीक में तो उनके परीक्षा केंद्र होता है। और जैसे परीक्षार्थी निकल के आ रहे थे, परीक्षार्थी से एक से रिक्वेस्ट करते हैं कि भैया ज़रा देखना है, ठीक वैसे ही पुनः वही प्रक्रिया उन्होंने अपनाई। एक रिक्वेस्ट की, परीक्षा में जो प्रश्न पत्र आया था उस प्रश्न पत्र से अपने वाले पीडीएफ से उसके मिलान किया। हालांकि सीधे सीधे नंबर एक नंबर दो इस तरह से मिलान तो नहीं हो रहा था, लेकिन देखते ही देखते पता चलता है कि डेढ़ सौ प्रश्नों में से एक सौ सैंतालीस प्रश्नों के उत्तर उस पीडीएफ में लिखे हुए थे जो पीडीएफ सुबह दस बजे वायरल हो रही थी। और इसी बीच में जो बाकी स्टूडेंट होते हैं जिनके मोबाइल पर यही पीडीएफ लगातार वायरल हो हो रही थी, वो देखकर बड़े परेशान हो जाते हैं, सोचने पर मजबूर हो जाते हैं। ये शिक्षक बहुत ज़्यादा परेशान इसलिए हो जाता है क्योंकि 12 साल से लगातार बच्चों को पढ़ा रहा है और उन्होंने अपने बच्चों से मायूसी हाथ लगते हुए देखते हुए कहा कि बेटा तुम्हारे साथ ऐसा नहीं हो सकता। तब ये मीडिया के पास जाते हैं, मीडिया से बात करते हैं, मीडिया के साथ साथ एमएलए के पास जाते हैं, एमपी के पास जाते हैं, जाकर कहते हैं कि साहब मेरे पास ये कुछ सबूत हैं और देख लीजिए इस तरह से प्रश्न पत्र लीक हो चुका है और ये कम से कम 12 लाख स्टूडेंट इस पाली में बैठे हुए थे और 12 लाख स्टूडेंट का नुकसान हो जाएगा, सर कुछ करिए। और जैसे कुछ करने वाली बात आती है, धीरे धीरे खबर पूरे प्रदेश भर में वायरल होने लगती है, ये कहते हुए कि उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए जो सिपाहियों के लिए जो भर्ती होने वाली है, उनकी परीक्षा जो हो रही थी उसका प्रश्न पत्र लीक हो चुका है। अब कुछ दावे कर रहे हैं, कुछ बातें कर रहे हैं। अब धीरे धीरे कुछ खबरें ऐसी भी होती हैं जो भ्रांतियों की तरफ फैलने लगती हैं। जैसे मैंने शुरुआत में बताया था, योगी आदित्यनाथ की वीडियो लगातार वायरल हो, हो रही थी और वायरल होते होते इसमें दावा किया जा रहा था कि परीक्षा तो निरस्त कर दी गई है। अब ऐसे करते करते जब ये वायरल होती है तो लोगों को थोड़ा सा गुस्सा भी आने लगता है, खासकर उन परीक्षार्थियों को ज़्यादा गुस्सा आने लगता है जो इसमें शामिल हुए थे। इससे पहले कि मैं परीक्षा और बाकी बात बात करूं, मैं आपको थोड़ा सा ये बताता चलता हूं कि पूरे प्रदेश में जब ये खबर आग की तरह फैल जाती है तो बात करते हैं तेईस दिसंबर 2023 को उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड ने एक विज्ञापन जारी किया था और विज्ञापन में ये साफ साफ बताया गया कि साठ हज़ार दो सौ चौवालीस सिपाही के पदों पर हमने भर्ती निकाली है, इसमें आप आवेदन कर सकते हैं। यानी कि 27 दिसंबर 2023 से आवेदन की प्रक्रिया ऑनलाइन शुरू हो जाएगी और 16 जनवरी 2024 को ये आवेदन प्रक्रिया बंद हो जाएगी। इसके लिए ऐसा दावा किया जाता है कि सभी अभ्यर्थी, चाहे वो ओबीसी हो, एससी हो, जनरल हो, सभी कैटेगरी के लोगों को पाँच सौ रुपये का शुल्क भी देना पड़ रहा था। अब इस शुल्क में जो पाँच सौ नहीं बल्कि चार सौ रुपये का शुल्क शायद इसमें देना पड़ रहा है, जो शुल्क देना पड़ रहा है बाकी सौ रुपये शायद जो फार्म भर रहा है कंप्यूटर वाला वो ले लेता है। अब इसी तरह से करते करते जब लगातार ये 27 दिसंबर से पंद्रह सोलह जनवरी तक ये प्रक्रिया चलती रहती है तो इसमें आवेदन फार्म आने लगते हैं। आवेदन फार्मों की जो संख्या आती है अड़तालीस लाख सत्रह हज़ार चार सौ इकतालीस अभ्यर्थी इसमें आवेदन करते हैं नौकरी पाने के लिए। यानी कि साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों के लिए अड़तालीस लाख सत्रह हज़ार चार सौ इकतालीस अभ्यर्थियों ने आवेदन किया। इसमें लगभग पंद्रह लाख महिला अभ्यर्थी होती हैं, तैंतीस लाख से ज़्यादा पुरुष अभ्यर्थी होते हैं। इतनी बड़ी संख्या में ऐसा भी दावा किया जाता है कि कई देशों की तो इतनी जनसंख्या नहीं है जितनी क्या इन पदों के लिए, सिपाही की, की भर्ती के लिए, कांस्टेबल के लिए लोगों ने आवेदन कर, कर दिया था। अब इसके लिए तैयारी होनी ही थी। उत्तर प्रदेश के पहले शायद बहत्तर या तिहत्तर ज़िलों में परीक्षा होनी थी, लेकिन बाद में आदेश आता है कि पिछहत्तर के पिछहत्तर ज़िलों में ये परीक्षा आयोजित की जाएगी। कई अखबारों में मैंने देखा तो उसमें दो हज़ार तीन सौ सतहत्तर परीक्षा केंद्र बनाए गए थे और तारीख तय की कर दी जाती है सत्रह फरवरी 2024, 18 फरवरी 2024, शनिवार और रविवार का दिन, सुबह की पाली और शाम की पाली। प्रत्येक पाली में ऐसा पता चलता है लगभग 12 लाख के आसपास स्टूडेंट शामिल होते हैं। खुशी खुशी पेपर दे रहे थे, तैयारी कई सालों से चल रही थी। बताया, ऐसा बताया जाता है कि साल 2018 के बाद में ये भर्ती आई थी और इसको लेके बड़े खुशी थी कि हाँ जी हमारी नौकरी लगेगी, योगी जी ने ये भर्ती निकाली है। खुशी की बात थी, जिसको नौकरी लगती है उसकी लाइफ भी बढ़िया बन, बन जाती है। और सब लोगों को ऐसा यकीन था कि जैसे पिछली सरकारों में ये पहले गड़बड़ी होती रही थी, सॉल्वर भी लग जाया करते थे, प्रश्न पत्र भी लीक हो जाया करते थे, इस बार ऐसा कुछ नहीं होगा क्योंकि योगी आदित्यनाथ के युग में ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसा बहुत सारे लोग दावा भी कर रहे थे। लेकिन जैसे ही मैंने अभी रामजी शुक्ला जी के बारे में बताया, उन्होंने कानपुर से रहते हुए ही पूरी जानकारी दी, कई टेलीविज़न पर उनका इंटरव्यू चल रहा है और उसके बाद फिर चाहे वो अयोध्या हो, चाहे वो लखनऊ हो, कानपुर हो, बाराबंकी हो, मऊ हो, अमरोहा हो, मेरठ हो, ऐसे हर एक ज़िले के अंदर लगातार धरना प्रदर्शन शुरू हो जाता है। अभ्यर्थियों के अंदर, परीक्षार्थियों के अंदर अविश्वास की भावना बढ़ जाती है। उन्हें लगता है कि हमने तो बहुत मेहनत की थी और पर प्रश्न पत्र लीक हो जाता है और जो लीक हो रहा है ये बिल्कुल गलत हो रहा है। उनकी उम्मीदों पर इतना सारा जो पानी फिर गया है, कहीं ना कहीं असंतोष की भावना फिर उत्तर प्रदेश की सरकार पर लगातार दबाव बढ़ने लगता है। सोशल मीडिया इस बात को लगातार उखाड़ने लगता है और दावा करने लगता है कि प्रश्न पत्र को जितने जल्दी हो सके इसे निरस्त करिए और फिर से पुनः परीक्षा कराने की कोशिश करिए। जब पुनः परीक्षा कराने की बात आती है तभी ये जो उत्तर प्रदेश भर्ती प्रोन्नति बोर्ड जो होता है ये साफ-साफ कहता है कि तेईस फरवरी 2024 तक अपनी जो आपत्तियां हैं हमें दीजिए, आप जो दावे कर रहे हैं आप सबूत के साथ दीजिए, अगर सबूत तुम्हारे सही पाए गए तो हम इस परीक्षा को रद्द करेंगे और जितने भी इसमें लोग इसमें शामिल हो सकते हैं उन, उन्हें किसी भी कीमत पर बख्शा भी नहीं जाएगा। हालांकि पुलिस ने अपनी तरफ से कोशिश की है, लगभग अभी तक 100 ऐसे लोगों को गिरफ्तार किया है, पकड़ा है, जिन पर शक है, जिन्होंने चाहे वो सोलवर गैंग का बंदा हो या फिर किसी ने ये दावा करने की कोशिश की हो कि ये परीक्षा में पेपर लीक हो चुका है। इसी तरह के साथ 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 ही एडीजी अशोक सिंह की अध्यक्षता में एक समिति गठित की जाती है और कहते हैं कि पेपर लीक की जांच की जाएगी, साथ ही पेपर की छपाई में जो गड़बड़ी हुई है उसकी भी जांच की जाएगी, पेपर देर से पहुंचने की भी जांच की जाएगी, सनी लियोनी का भी एडमिट कार्ड जारी हुआ था एक अभ्यर्थी के लिए, उसकी भी जांच की जाएगी। इसलिए शांति बनाए रखें और जो भी गड़बड़ी है जितने जल्दी हो सकेगा जांच के बाद वो क्लियर हो जाएगा, इसलिए किसी को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपकी आपत्तियां हैं तो 23 फरवरी 2024 तक ये आपत्तियाँ अपनी ये भर्ती, ये उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड पर आप जारी कर सकते हैं। यदि ये जांच में सही पाया गया कि पेपर लीक हुआ है तो जाहिर सी बात है, अब इससे आप साफ अंदाज़ा लगा सकते हैं कि तेईस दिसंबर को ये विज्ञापन जारी होता है और लगभग दो महीने लग जाते हैं परीक्षा को आयोजित कराने के लिए। यदि अब ये परीक्षा रद्द होती है तो कम से कम दो महीने आगे मान के चलिए। यदि दो महीने लग जाते हैं तो लोकसभा चुनाव उत्तर प्रदेश नहीं बल्कि पूरे भारतवर्ष में होने वाला है। अगर ऐसा होता है तो ये परीक्षा लोकसभा चुनाव के बाद ही होगी। न जाने कितने ऐसे अभ्यर्थी होंगे जिनकी उम्मीदों पर पानी भर गया है। हालांकि हम तो यही दुआ करेंगे कि जो प्रश्न पत्र ये लीक होने की बात है ये अफवाह ही हो तो ज़्यादा सही है और जो अभ्यर्थियों ने मेहनत की है उनकी उम्मीदों मिलनी चाहिए। एक चीज़ और बताता चलूँ कि इस भर्ती प्रक्रिया में जो हिस्सा लेने वाले लगभग पचास लाख के आसपास अभ्यर्थी हैं, तो वो क्यों इतना दिलचस्पी ले रहे हैं? एक तो बेरोजगारी की वजह तो है ही, साथ ही उत्तर प्रदेश पुलिस में पैंतीस हज़ार रुपये के आसपास प्रति महीना वेतन भी बताया जाता है, अठारह सौ रुपये भोजन भत्ता मिलता है, चौबीस सौ रुपये घर का भत्ता मिलता है, पाँच सौ रुपये बाइक का भत्ता मिलता है, दो हज़ार रुपये मोबाइल का भत्ता मिलता है, तीस उसको कैजुअल लीव मिलती हैं जिसे सी एल बोलते हैं शॉर्टकट में, तीस उसे अर्न लीव मिलती हैं जिसको हिंदी में अर्जित लीव भी बोलते हैं, और अट्ठारह महीने का उसे मेडिकल का अवकाश भी मिलता है। और साथ ही बताते हैं कि यदि कोई पुलिस वाला ड्यूटी के दौरान ख़त्म हो जाए, मर जाए, तो उसे लगभग एक करोड़ रुपए का अनुदान भी मिलता है उसके परिवार के लोगों को। जो भी हो, उत्तर प्रदेश की पुलिस, उत्तर प्रदेश की सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि लगभग पचास लाख अभ्यर्थियों की उम्मीदों पर पानी न फरे। इस मामले की निष्पक्ष जांच करने के बाद जो सच है वो सामने आना चाहिए और जिन लोगों ने यदि इसे भ्रांतियां फैलाने की कोशिश की तो उनके खिलाफ उचित कार्रवाई होनी चाहिए। दोस्तों, इस पूरे घटनाक्रम को, पूरी बात को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आपको जागरूक करना है, आपको सचेत करना है। और आप इंतज़ार करिए, हो सकता है कि ईमानदारी से जांच होकर इसमें दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। जाते जाते आज ये टीना थापा हैं, आज इनका जन्मदिन है, इनको जन्मदिन की ढेरों सारी शुभकामनाएं, बहुत बहुत मुबारकबाद। साथ ही कुछ लोगों ने नाम लेने की अपील की है, जिसमें सिराज हाशमी हैं, मोहम्मद लतीफ़, अशोक कुमार, अमरेश यादव, सलीम खान, मोहम्मद नाजिम, जाकिर सैफ़ी, करण निषाद, सोनिया, आनंदी रावत, ब्रजेश सिंह, संदीप गौतम, मोहम्मद अकबर अली, भरत पंडित। आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।